नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा पल्सेटिला मेडिसिन के बारे में। 15 से अधिक बीमारियों को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। बहुत सारे व्यक्ति के मन में यह डाउट होता है कि यह फीमेल्स रेमेडी है, मेल्स में इस मेडिसिन का यूज़ नहीं किया जाता। तो मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ कि यदि सिम्टम मैच कर रहे हैं तो यह मेडिसिन मेल्स में भी यूज़ की जाती है और फीमेल्स में भी इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि हमारी बॉडी में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। साथ ही साथ मैं इसकी पोटेंसी के बारे में जानकारी देते रहूँगा कि क्या डिसीज़, किन डिजीज़ों में हमें इस मेडिसिन की पोटेंसी लेनी चाहिए। वन एम पोटेंसी भी आती है, थर्टी पोटेंसी भी आती है और टू हंड्रेड पोटेंसी भी आती है। सभी केस में अलग-अलग मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, इस बात का भी विशेष ध्यान रखा जाता है। और कब तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, क्या इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है, क्या इसके एग्रावेशन होते हैं, क्या इसके एमोलोरेशन होती हैं, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जनरल सिम्टम की और की क्या-क्या सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। पहले नंबर पे आता है दोस्तों कॉन्स्टिपेशन, यानी कि कब्ज की शिकायत होना। बहुत सारे व्यक्ति को कब्ज की शिकायत होती है और तमाम मेडिसिन वह यूज़ कर लेते हैं, यदि उनसे आराम नहीं आ रहा है तो कब्ज में पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ 200 पोटेंसी में किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को 25 डेज तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। आप यह सोच रहे होंगे कि कब्ज में नक्स भूमिका का भी यूज़ किया जाता है, लाइकोपोडियम का यूज़ किया जाता है, एलुमिना का यूज़ किया जाता है, साइलिशिया का यूज़ किया जाता है। बहुत सारी ऐसी मेडिसिन, तमाम मेडिसिन है, उसमें भी कब्ज में मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। ये तमाम मेडिसिन का, पर पल्सेटिला का भी यूज़ किया जाता है। पल्सेटिला का विशेष सिम्टम यहाँ होता है कि पल्सेटिला में व्यक्ति की पानी की प्यास बहुत ही ज़्यादा कम होती है, व्यक्ति पानी नहीं पीता है, लिप्स वगैरह उसके सूख भी जाते हैं, फिर भी उसकी पानी की प्यास नहीं रहती। यह वेलमार्क की नोट सिम्टम कॉन्स्टिपेशंस में कब्ज की शिकायत में हमें देखने को मिलता है। तो व्यक्ति को हमें पल्सेटिला मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है, यह सिम्टम हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट सिम्टम की यदि दूसरे सिम्टम्स की यदि हम बात करें तो दोस्तों, यह गैस, एसिडिटी, अपच, खट्टी डकार के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। साथ ही साथ रिफ्लेक्स ओसोफेजाइटिस में भी यह बहुत ही अच्छा काम करती है। ये सारे सिम्टम्स हैं, इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। बहुत सारे व्यक्ति को आपने देखा हो कि होगा कि जो डेयरी मिल्क प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, यानी दही उन्होंने खा लिया या मिल्क उन्होंने पी लिया, डाइजेस्ट नहीं होता। बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड चीज़ खा ली, उन्हें डाइजेस्ट नहीं होता। पनीर की सब्जी उन्हें डाइजेस्ट नहीं होती, रिफ्लेक्स की प्रॉब्लम हो जाती है, हल्का सा खट्टा सा पानी मुंह में आ जाता है, खट्टी डकारें उन्हें आने लगती है और गैस उन्हें बनने लगती है। तो उसमें pulsatilla is the hallmark keynote symptom. Pulsatilla 200 potency में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को, लगभग 20 डेज भी इस मेडिसिन का यूज़ आपने कर लिया तो एसिडिटी का, एसिडिटी की जो प्रॉब्लम है, आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। खट्टी डिकार की प्रॉब्लम है, रिफ्लेक्स ओसोफेजाइट के सिम्टम पूरी तरह से चले जाएंगे। लाइकोपोडियम के साथ इस मेडिसिन का यूज़ नहीं किया जाता, इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नक्स भूमिका के साथ इस मेडिसिन का पल्सेटिला का यूज़ नहीं किया नहीं किया जाता, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। या आपको कोई किसी भी तरह का कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप विलियम बोरिक की बुक में आप देख सकते हैं। थर्ड नंबर पर आता है दोस्तों, जो यंग एज की फीमेल्स होती है उनका महीना इरेगुलर हो जाता है, टाइम टू टाइम नहीं आता है, उसमें पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। उसका बेलमार्क की नोट सिम्टम हमें देखने को मिलता है कि आने की जो जो यंग एज की लेडीज़ होती है, फर्स्ट महीना ही डिस्टर्ब हो गया या सेकंड महीना ही उनका डिस्टर्ब हो गया, इरेगुलर हो गया, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। वन एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। पंद्रह दिन में एक बार कम से कम चार डोज या थ्री डोज भी दिया आपने दे दिए, पंद्रह दिन में एक बार, तो उनका महीना जो है रेगुलर हो जाता है। या पल्सेटिला का बेलमार्क की नोट सिम्टम हमें देखने को मिलता है, यानी कि यंग एज है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है महिलाओं में हमें यहाँ सिम्टम्स देखने को मिलता है, जिन महिलाओं को लिकोरिया की समस्या हो जाती है, जिसे हम बाई डिस्चार्ज भी कहते हैं, उनका मल्टीपल डिस्चार्ज उसमें देखने को मिलता है। ग्रीनिश भी हो सकता है, वाइटिश भी होता होता हो सकता है, येलोइश हो, जा, हो जाता है, कभी ऑफेंसिव स्मेल वगैरह भी आते रहती है, तो उस ईचिंग वगैरह भी वहाँ पार्ट में हो सकती है। तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। उस कंडीशन में pulsatilla 200 पोटेंसी में यूज़ की जाती है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कंटिन्यू 25 डेज तक यदि उस महिला को दिया जाए जिन्हें वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है, जिन व्यक्तियों को कफ, कोल्ड एंड फ्लू की समस्या हो जाती है, साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम्स उनके अंदर हमें देखने को मिलती है, पीएनडी की समस्या उनके अंदर हमें देखने को मिलती है, तो उनमें पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसका जो डिस्चार्ज होता है चेंज कलर का हमें देखने को मिलता है, कभी ग्रीनिश हो सकता है, कभी वाइटिश हो सकता है, चेंजिबिलिटीज़ उसके अंदर हमें देखने को मिलती है और सर्द के समय ठंड में उन्हें प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत ही जल्दी ठंड में उन्हें उनको प्रॉब्लम हो जाती है, कफ बनने लगता है, कफ पीएनडी पीछे के साइड कफ गिरने लगता है, सिर हेडेक उन्हें होने लगता है और गर्म सेक से उन्हें रिलीफ महसूस होता है। ओनली फॉर यह सिम्टम हमें देखने को मिलता है तो पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। 200 पोटेंसी में ही आपको यूज़ करना है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। नेक्स्ट सिम्टम वेरिकोज वैन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जो हमारी पिंडलियां हैं उसमें जो वेन्स होती है उसमें सूजन आने लगती है, उसमें गठाने आने लगती है और वह नीली कलर की हो जाती है, जिसे हम वेरिकोज वैन कहते हैं।
यह प्रॉब्लम महिलाओं में भी हो सकती है या प्रॉब्लम पुरुषों में भी हो सकती है। उस कंडीशन को ठीक करने के लिए Pulsatilla 30 पोटेंसी में यूज़ की जाती है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कंटिन्यू दो महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ कैलक्रिया फ्लोर दो सौ एक्स में चार चार गोली सुबह सुबह दोपहर शाम यदि दिया जाए तो वेरिकोज वेन की जो समस्याएं हैं वह व्यक्ति की पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है जिन्हें स्टाई यानी कि गोहरी की प्रॉब्लम हो जाती है, उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। अब आप यह सोच रहे होंगे कि गोहरी में यह कैसे विशेष रोल प्ले करती है। आपने देखा होगा स्टेफिसेग्रिया मेडिसिन का यूज़ गोहरी को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इस मेडिसिन का भी यूज़ उसमें किया जाता है जिनका नेचर बहुत ही शांत स्वभाव का होता है, जिनका स्वभाव चिड़चिड़ा नहीं होता है, गोहरी की प्रॉब्लम हो जाती है, उसमें से जो डिस्चार्ज होता है कभी वाइटिस होता है कभी ग्रीनिश होता है और आंखों के जो पास गोहरी होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, तब इस मेडिसिन का यूज़ स्टेफिसेग्रिया के साथ ही साथ पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को कंटिन्यू कम से कम पंद्रह दिन तक यदि व्यक्ति को दिया जाए, चाहे वह मेल्स हो चाहे वह फीमेल्स हो, जो उनकी स्टाई की जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है, यह ओनली फॉर मेल्स में जिन्हें गोनोरिया की प्रॉब्लम हो जाती है, गोनोरिया में यह विशेष रोल प्ले करता है क्योंकि इसका डिस्चार्ज जो होता है वह चेंजिबिलिटी उसमें देखने को मिलती है। कभी वाइटिस हो रहा है, कभी ग्रीनिश हो रहा है, अपर पार्ट में जो है दाने दाने जैसे निकल आते हैं, जैसे सिफलाइनम का यूज़ किया जाता है, जिस तरह से मेडोराइनम का यूज़ किया जाता है, जिस तरह से मेजेरियम का यूज़ किया जाता है, उसी तरह से पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ उस गोनोरिया की कंडीशन को ठीक करने के लिए किया जाता है। वन एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का विशेष रोल है, यह वन एम पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए। और वीकली इस मेडिसिन का यूज़ चार डोज आपको लेना है, महीना में चार डोज आप ले लेंगे तो गोनोरिया की जो प्रॉब्लम है आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है जिन व्यक्तियों को हाइड्रोसील की प्रॉब्लम हो जाती है। जब भी व्यक्ति को हाइड्रोसील की बात आती है तो उसमें दो मेडिसिन कॉमनली यूज़ की जाती है। पहले नंबर पे आता है क्लेमाइटिस, दूसरे नंबर पे आता है रोडोडेंड्रॉन और तीसरे नंबर पे जिरकोनियम मैक आता है जब वह बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है। इसके बाद नंबर आता है पल्सेटिला का। पल्सेटिला में दर्द की कंडीशन देखने को मिलती है और जो बारीक बारीक जो वेंस होती है वह हरी हो जाती है। उस कंडीशन में व्यक्ति को पल्सेटिला मेडिसिन दी जाती है। Pulsatilla 30 पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को 25 डेज तक यदि दे दिया जाए तो व्यक्ति की जो प्रॉब्लम्स है, जो दर्द की प्रॉब्लम है, जो हाइड्रोसील की प्रॉब्लम है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम हमें देखने को मिलता है कान का दर्द। जिन व्यक्तियों को कान का दर्द होता है, ठंडी हवा कान में गई, दर्द स्टार्ट हो गया और खुली हवा घूमने से आराम आ गया, खुली हो हवा घूमने से भी आराम आ रहा है और खुली हवा घूम हवा में घूमने से भी दर्द स्टार्ट हो रहा है, ठंडी से कान में दर्द भी यदि आपको हो रहा है तो उसमें पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ कान में मोलेन जो ऑयल आता है एसबीएल कंपनी का मोलेन ऑयल यदि कान में डाल लिया जाए तो कान का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। इस मेडिसिन में, इस कंडीशन में 200 पोटेंसी में कान के दर्द में यूज़ करना चाहिए। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज़ कंटिन्यू आपको लेना है, कम से कम ट्वेंटी डेज या फिफ्टीन डेज इस मेडिसिन के तो आप ले लेते हैं तो कान का दर्द पूरी तरह से चला जाता है। हालांकि दो दिन में ही आपको आराम हो जाएगा। यदि आपने आगे मेडिसिन ले ली तो यह दर्द की प्रॉब्लम आपकी रिपीट नहीं होगी। नेक्स्ट मेडिसिन, नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है जिन्हें लाइपोमा यानी कि गांठ की शिकायत हो जाती है, जगह जगह लाइपोमा हो जाते हैं, तो उसमें पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। यह लाइपोमा या सिस्ट भी हम इसे बोल सकते हैं। यदि ब्रेस्ट में सिस्ट हो गई हो, ब्रेस्ट में गांठ हो गई हो या बॉडी में कहीं भी गांठ हो गई हो तो पल्सेटिला मेडिसिन का उसमें यूज़ किया जाता है। विशेष सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है या लंप, लंप जो होता है, लंप के अनुसार आपको देखने को मिलेगा। ना ही ये जो गांठ है वह हार्ड नहीं रहेगी, नरम, मुलायम और मूवेबल आपको देखने को मिलेगी, मूवमेंट करती रहेगी। आप प्रेस करेंगे तो यह हार्ड, हार्ड नहीं होगी, मूवेबल रहेगी, इधर किधर घूमते रहेगी। तो उस कंडीशन में पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इस सिचुएशन में 200 पोटेंसी में भी व्यक्ति को दिया जाता है। इस सिचुएशन में बने पोटेंसी में भी इस मेडिसिन को व्यक्ति को दिया जाता है जिन्हें लाइपोमा हो गया है या फीमेल्स को सिस्ट हो गई है, चाहे ओवरीज में हो, चाहे ब्रेस्ट में हो, उन चाहे फाइब्राइड्स की प्रॉब्लम हो, सभी कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। गोल्डन मेडिसिन इसे कहा जाता है। तो आप अपनी कंडीशन सिचुएशन के अनुसार 1M पोटेंसी में यूज़ करें या 200 पोटेंसी में यूज़ करें, आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों यह हो गई पूरी लिस्ट जिसमें पल्सेटिला मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको क्या समस्याएं हैं। यदि आप को किसी लॉन्ग टर्म डिसीज से आप सफ़र कर रहे हैं तो ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी आप ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है, इसके मैं व्हाट्सअप नंबर दे देता हूँ, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।